Hey everyone, welcome welcome back to this YouTube channel. This is Seemab here. Class tenth यानी SST, अगेन SST की हम बात करेंगे Political Science पार्ट का, ठीक है, जिसमें सेशन 2023-24 के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सब के लिए खास होने वाला है। और स्पेशली इसमें हम चैप्टर थर्ड के most important 20 most important expected जो होगा MCQs पे डील करेंगे। सो प्लीज़ याद रखेंगे, और ये सारे के सारे MCQs Pre board और Board दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होना है। सो देखते हैं इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट MCQs हैं। So here is the first MCQ, पहला यहाँ पे दे रखा है पेट्रियार्कल सोसाइटी मींस, you know पितृसत्तात्मक समाज का क्या मतलब है। ऑप्शन है a society dominated by man, या फिर a society dominated by women, a society where there is equality between men and women, या फिर नन ऑफ द अबव। तो कह रहे हैं a society dominated by man यानी कि पुरुषों के प्रभुत्व वाले समाज को बोलेंगे, या a society dominated by women यानी कि महिलाओं के प्रभुत्व वाले समाज को बोलेंगे, या a society where there is equal between men and women यानी कि एक ऐसा समाज जहां पुरुषों और महिलाओं के बीच समानता हो उसको बोलेंगे, या इनमें से कोई नहीं। तो याद रहे पेट्रियार्कल सोसाइटी बोलेंगे, ऑप्शन ए होगा यहाँ पर a society dominated by man यानी कि एक ऐसा समाज जहां पे पुरुषों का प्रभुत्व रहता है, ठीक है, एक ऐसा समाज जहां पे पुरुषों का प्रभुत्व रहता है उसे हम पितृसत्तात्मक समाज या पेट्रियार्कल सोसाइटी कहते हैं। सो ऑप्शन ए यहां पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला सवाल है the literacy rate among women in India is, Bharat में महिलाओं के बीच साक्षरता दर मांग रहा है कि लिटरेसी रेट महिलाओं की कितनी है भारत में। ऑप्शन है 45%, 50%, 60% या फिर 65%। सो याद रहे ऑप्शन सी यहां पे होगा, भारत में महिलाओं का जो साक्षरता दर है, लिटरेसी रेट है, वो अभी 60% होगा। So please keep in mind option C will be the right answer. Next है नंबर थर्ड में, on average an Indian women, I mean woman works dash more than an average man every day, यानी कि औसतन अगर देखा जाए एक भारतीय महिला हर दिन एक औसत पुरुष से कितना अधिक काम करती है। तो ऑप्शन में है थ्री आवर्स यानी तीन घंटे, टू आवर्स यानी दो घंटे, वन आवर यानी कि एक घंटे, या नन ऑफ द अबव यानी इनमें से कोई नहीं। तो याद रहे वो एक घंटा अधिक काम करती हैं महिलाएं, किसके औसतन किसके, यानी देखा जाए तो एक भारतीय महिला हर दिन एक औसत पुरुष से, पुरुष से क्या करती है, ज़्यादा, एक घंटा ज़्यादा रोज़ाना क्या करती है, काम करती है, तो वो वन आवर होना है। सो ये बात आपने याद रखनी है। अगला सवाल है नंबर फोर्थ में, the literacy rate among men in India, you know अब हम भारत में पुरुषों के बीच साक्षरता दर की अगर बात करें तो वो कितनी है। महिलाएं तो 60% है अभी हमने देखा, बट अगर हम पुरुष की बात करेंगे, ये आपका क्या दिया हुआ है, महिलाओं के बारे में दिया गया है, क्या है, महिलाओं के बारे में। अगर हम पुरुषों की बात करेंगे तो वो कितना है, ऑप्शन में दे रखा है 76%, 80%, 66% या 56%। So please keep in mind option B यहाँ पे सही आंसर होगा। पुरुषों के लिए कितना हो जाना है आपका, 80% होगा, और महिलाओं के लिए कितना हो जाना है, 60% हो जाना है। सो ये बात याद रखनी है।
अगला सवाल है number five, the equal remuneration act of dash provide that equal wages should be paid to equal work. You know equal work के लिए, समान काम के लिए समान you know wages क्या होनी चाहिए, इक्वल वेज पे करनी चाहिए, समान काम के लिए ना समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए। ये बात कही जा रही है किसमें, इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट में, इस कानून में कहा जाता है। बट सवाल ये कि इस कानून को कब पारित किया गया था। ऑप्शन है 1986, 1976, 1966 या 1972। So please keep in mind option B यहाँ पे सही आंसर होगा। 1976 में द इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट पास करी गई थी, जो हमें बताता है कि इक्वल वेजेस के लिए इक्वल क्या, सॉरी इक्वल वर्क के लिए इक्वल वेज क्या होना चाहिए, मिलना चाहिए, उसको पे किया जाना चाहिए। यानी कि डैश का समान पारिश्रमिक अधिनियम प्रावधान करता है, you know किसका, 1976 का, 1976 का समान पारिश्रमिक अधिनियम ये प्रावधान करता है, ये बताता है कि समान कार्य के लिए समान वेतन का दिया जाना चाहिए। तो ये कानून पास हुई थी 1976 में, सो ये बात आपने याद रखनी है। अगला सवाल है नंबर सिक्स में, the national average of child sex ratio, यानी कि the number of girl children per thousand boys, you know per thousand boys पे जो नंबर ऑफ गर्ल चिल्ड्रन है in a country as per the census 2011, 2011 के जनगणना के अनुसार बताना है कि child sex ratio national average में कितना है, 974 यानी 974 या 924 या 954 या 918। So please keep in mind option D will be the right answer. कितना हो जाना है, 918 हो जाना है एज पर दी 2011 सेंसस। क्या होगा, number of girl children per thousand boys, you know कि थाउजेंड बॉयज में से कितनी हमारी यू नो गर्ल चिल्ड्रन है, गर्ल चाइल्ड है, 918, किसके अनुसार, 2011 के जनगणना के अनुसार। So please keep in mind. अगला सवाल है नंबर सेवन में, the percentage of elected women members in Lok Sabha had crossed 10% of its total strength for the first time in. कहा जा रहा है कि लोकसभा में जो निर्वाचित महिला सदस्य की प्रतिशत है वो पहली बार कब, you know इसके कुल संख्या का प्रतिशत, कुल संख्या का 10% से अधिक हो गया था। तो ये ऐसा पहली बार लाइफ में हुआ था। ऑप्शन है 1999 या 1999 में, या फिर 2004 में या 2009 में या 2019 में। So please keep in mind option C will be the right answer. ऐसा हुआ 2009 में, जो कि पहली बार हुआ था कि लोकसभा में विमेन, you know women members की संख्या 10% से ज़्यादा हुई थी, 10% से ज़्यादा क्रॉस किया था। किसके इलेक्शन में, 2009 में, कहाँ पे, लोकसभा में। So please keep in mind. अगला सवाल है नंबर 8 में, the world average of women's representation in national parliaments across different regions of the world is. पूरी दुनिया के अकॉर्डिंग बात करें कि दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं के प्रतिनिधित्व जो है वो विश्व के औसतन कितना परसेंट है। ऑप्शन है 19% यानी 19% लगभग, लगभग 50% या फिर लगभग 40%, लगभग 30%। तो याद रखेंगे अराउंड द वर्ल्ड अगर बोला जाए सो यहाँ पे बोला जाएगा ऑप्शन ए यानी कि लगभग 19% के बराबर में। कितने परसेंट, 19% के बराबर में दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं के प्रतिनिधि की बात करते हैं तो लगभग कितना है, 19%। So please keep in mind.
सो नेक्स्ट है नंबर 9 में the region has the highest representation of women, you know highest representation of women की बात कर रहे हैं इन दियर नेशनल पार्लियामेंट्रीज। यहाँ पे कुछ रीजन के बारे में दिया गया है, अब इन रीजन में देखना है कि वो कौन सा रीजन है जहाँ के नेशनल पार्लियामेंट्स में विमेन की सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन होती है। वहाँ पर ऑप्शन है पैसिफिक रीजन में, अमेरिकाज में, या मिडिल ईस्ट में, या नॉर्डिक कंट्रीज में। So please keep in mind option D will be the right answer. Option के अकॉर्डिंग नॉर्डिक कंट्रीज होगा जहां पे विमेन को हायर रिप्रेजेंटेशन मिलता है, हाईएस्ट रिप्रेजेंटेशन दिया जाता है, खास करके नेशनल पार्लियामेंट्स में। So please keep in mind option D will be the right answer, Nordic countries. Next है नंबर 10 में dash of seats in local government bodies in panchayat and municipalities. Local government की जब बात करेंगे तो हमारे माइंड में दो बातें आती है, एक तो पंचायत आएगा रूरल एरियाज के लिए यानी देहात के लिए, और दूसरे नंबर पे हमारा म्यूनिसिपैलिटीज आएगा जो कि अर्बन एरियाज के लिए होगा, जो कि शहर के लिए होगा। Are now reserve for women, यहाँ के कुछ सीट्स को वुमेन के लिए रिजर्व कर, कर दी गई है, किसके, पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ का, बट उसके नंबर ऑफ सीट्स बताना है या फिर उसके फ्रैक्शन बताने की वो कितनी है, 3/4 होगा, 1/3 होगा, या 1/4 होना है, या 1/5 होना है। So please keep in mind option B will be the right answer, 1/3, यानी कि स्थानीय सरकारी निकाय जो है, जो कि पंचायत और नगर पालिका है, वहां पे 1/3 यानी कि 1/3 सीटों पर महिलाओं के लिए आरक्षण है, आई मीन आरक्षण मौजूद है। कितना, 1/3, यू नो एक तिहाई सीट जो है वो महिलाओं के लिए आरक्षित है, रिजर्व्ड है कंप्लीटली। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 में द यू नो डैश दे रखा है, use to say that religion can never be separated from politics, he believed that politics must be guided by ethics drawn from religion. एक बहुत बात, बहुत बढ़िया बात कहते हैं, क्या कहते थे, कहते थे एक्चुअली वो अभी इस दुनिया में है नहीं, तो कहते थे, क्या कहते थे कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। उनका मानना था कि राजनीति को धर्म से प्राप्त नैतिकता द्वारा निर्देशित होना चाहिए। You know Religion can never be separated from politics. He believed that politics must be guided by ethics drawn from religion. तो ये बात किसने कही थी? ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी जी ने कहे थे, या सरदार पटेल ने कहा था, या गांधी जी ने कहा था, या फिर नेहरू ने कहा था। तो याद रहे ऑप्शन सी यहाँ पे सही आंसर होगा, क्योंकि ये बात कही थी किसने, महात्मा गांधी ने कही थी। किसने कही थी? महात्मा गांधी ने बात कही थी। क्या कहती कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। उनका मानना था कि राजनीति को धर्म से प्राप्त नैतिकता द्वारा निर्देशित होना चाहिए। So please keep in mind option C will be the right answer, Mahatma Gandhi. Next है नंबर 12 में dash are those laws, these and laws that deal with family related matters such as marriage, divorce, adoption, inheritance, etcetera. You know उस लॉ के बारे में बताना है। ये वो कानून है जो परिवार से संबंधित मामले जैसे कि विवाह, तलाक, गोद लेने या फिर विरासत आदि से निपटने के लिए होता है। तो ये वो कौन सा कानून है जो इस तरह के काम को देखता है? फैमिली लॉज या फिर रिलीजियस लॉज या कम्युनिटी लॉज या फिर स्टेट लॉज। तो याद रहे इस तरह के काम को फैमिली लॉज, यू नो पारिवारिक कानून जो होता है वही ये सब सारी चीज़ों से क्या करता है, निपटता है। So please keep in mind option A will be the right answer, family laws, यानी कि ये पारिवारिक कानून ही इस तरह के काम से निपटेगा, जैसे शादी मैरिज हो गया, डिवोर्स यानी तलाक हो गया, उसी के साथ साथ एडॉप्शन यानी गोद लेना हो गया, इनहेरिटेंस यानी कि विरासत की बात कर लें, तो इस तरह के चीज़ों से निपटता है फैमिली लॉज यानी पारिवारिक कानून। अगला सवाल है number 13, there is no official religion. देखो ऑफिशियल रिलीजन की बात कर रहे हैं, इन डैश चार ऑप्शन दिया गया, इनमें कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, यानी कि कोई भी आधिकारिक धर्म नहीं है, कोई भी धर्म नहीं है। कहाँ पे? श्रीलंका में नहीं है, इंग्लैंड में नहीं है, पाकिस्तान में नहीं है, फिर इंडिया में नहीं है। तो काफ़ी आसान सा सवाल है, ऑप्शन डी होगा, क्योंकि हमारा इंडिया ही इन चार ऑप्शन में इकलौता देश होगा जो कि किसी भी धर्म को कोई मान्य नहीं देता है। सो प्लीज़ याद रहे, श्रीलंका बिल्कुल देता है जो कि बौद्ध धर्म को देता है वो मान्यता, उसी तरह से इंग्लैंड भी देता है जो कि क्रिश्चियनिटी को, क्रिश्चियन को क्या करता है वो मान्यता देता है। वहीं पे अगर हम पाकिस्तान बोलेंगे तो ये इस्लाम धर्म को क्या करता है, मान्यता देता है। लेकिन अब इंडिया जहाँ पे इकलौता देश हो जाएगा जो किसी भी धर्म को क्या नहीं देगा, ऑफिशियली कोई भी मान्यता नहीं देता है। So please keep in mind option D will be the right answer. Next question है नंबर 14 में, the representation of women in different state assemblies is dash. You know अब हम बात कर रहे हैं डिफरेंट स्टेट असेंबलीज की बात कर रहे हैं, हम लोकसभा की बात नहीं कर रहे, अलग अलग हमारे इंडिया में भी 28 स्टेट हैं, तो अलग अलग स्टेट के जो असेंबलीज हैं वहां पे विमेन की रिप्रेजेंटेशन लगभग कितनी है? लेस देन 5% यानी 5% से कम है, मोर देन 5% यानी 5% से ज़्यादा है, मोर देन 10% यानी कि 10% से ज़्यादा है, मोर देन 20% यानी कि 20% से ज़्यादा है। तो याद रहे ऑप्शन ए होना है, क्योंकि हम स्टेट असेंबलीज में अगर महिलाओं की संख्या देखेंगे तो वो लगभग 5% से कम है। कितना है? लगभग 5% से कम है। डिफरेंट अलग अलग स्टेट असेंबलीज की बात करें, किसका? विमेन रिप्रेजेंटेशन के बारे में। So please keep in mind option A will be the right answer, less than 5%। Next है नंबर 15 में, which among the following statements about India's constitution is wrong. You know हम यहाँ पे भारतीय संविधान की बात करेंगे, इंडियाज कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे, और यहाँ पे कुछ ऑप्शन यू नो चार स्टेटमेंट दिए गए, इनमें से बताना है कि जो भारतीय संविधान के बारे में गलत है वो बताओ। ऑप्शन ए कह रहा है prohibits discrimination on grounds of religion, you know कि धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा संविधान बिल्कुल भी सही है, ये सही है, ये रोक नहीं लगाता, इसलिए ये गलत नहीं होना है। दूसरा कह रहे हैं gives official status to one religion, यानी एक धर्म को आधिकारिक दर्जा देता है, बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है। तो मेरे ख्याल से ऑप्शन यहाँ पे बी तो सही हो जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा गलत की बात करी जा रही है तो गलत तो एक मिल चुका है। बट आगे देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे वन रिलीजन क्या है, यहाँ पे कोई भी रिलीजन को वैल्यू देता ही नहीं है, ऑफिशियल स्टेटस इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने दे ही नहीं रखा है किसी को भी।
ऑप्शन सी कह रहे हैं provides to all individuals freedom to profess any religion, मतलब सभी व्यक्तियों को किसी भी धर्म को मानने के लिए स्वतंत्रता प्रदान करता कौन? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यानी भारतीय संविधान। तो बिल्कुल ये भी सही है, तो ये गलत स्टेटमेंट तो है नहीं, तो इसलिए सी भी नहीं होना है। डी कह रहा है ensures equality of citizens with religious communities, यानी कि धार्मिक समुदायों के भीतर नागरिकों की समानता सुनिश्चित कराता है। धार्मिक समुदायों के भीतर नागरिकों की जो समानता होती है उनको सुनिश्चित करता है, बिल्कुल ये भी हमारा काम करता है। कौन? हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। क्या इंश्योर करता है कि इक्वालिटी ऑफ सिटीजन किसके अंदर? रिलीजियस कम्युनिटीज के अंदर घुस करके इक्वालिटी ऑफ सिटीजन को इंश्योर करता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इस हिसाब से एक ही ऑप्शन गलत है जो कि बी, तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के लिए गलत बयानी कर रहा है, गलत स्टेटमेंट बता रहा है। नेक्स्ट है नंबर 16 में the system in which father is known as the head of the family. You know उस सिस्टम के बारे में बताओ जिसमें हेड ऑफ द फैमिली जो होता है वो कौन होता है? फादर होता है। तो उसको हम क्या कहते हैं? मोनार्की कहते हैं या पेट्रियार्की कहते हैं या हायरार्की कहते हैं या फिर नन ऑफ द अबव. यानी वह व्यवस्था जिसमें पिता को परिवार के मुखिया कहा जाता है, तो क्या बोलते हैं? राजशाही कहा जाता है या पितृसत्ता कहा जाता है, पदानुक्रम कहा जाता है, उनमें से कोई भी नहीं। तो याद रहे इसको हम बी यानी पेट्रियार्की, पितृसत्ता कहा जाता है। इसको क्या कहता है? पितृसत्ता, जिसमें पिता क्या रहता है? परिवार का मुखिया रहता है। तो उस सिस्टम, उस व्यवस्था को हम पितृसत्ता कहते हैं। और जहां तक हमारा मोनार्की का बात है तो इसमें राजा क्या रहता है? मुखिया रहता है। और हायरार्की का मतलब वो नहीं होता, हायरार्की मतलब पदानुक्रम यानी इनहेरिटेंस, बाप का मतलब जो भी पोस्ट रहता है, मान लेते हैं अगर दादा पोस्ट पे बैठा था तो उसके बाद बाप आएगा, बाप के बाद बेटा आएगा, तो इसको हायरार्की कहा जाता है, पदानुक्रम कहा जाता है। ठीक है, पहले जैसे राजा लोग किया करते थे, जैसे अगर हम मुगल की बात कर लें तो मुगल पे सबसे पहले कौन थे? बाबर थे। ठीक है, तो बाबर के बाद कौन बैठे? हुमायूं आया, फिर हुमायूं के बाद आपका अकबर आया था। तो इस तरह से आई मीन सीक्वेंस क्या चल रहा था, चल रहा था, तो इसको हम क्या कहते हैं? हायरार्की या पदानुक्रम कहते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो पेट्रियार्की यानी ऑप्शन बी पितृसत्ता हो जाएगा। अगला सवाल है यहाँ पर, in which system of elected bodies about one third seats are reserve for women. You know यहाँ पे कह रहा है कि निर्वाचित निकाय के किस प्रणाली में लगभग एक तिहाई सीटें महिला के लिए आरक्षित है। यानी सेम क्वेश्चन हमने पहले कर रखा है यू नो इसी वीडियो में, बट क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन को फेरबदल कर दिया गया कि बताना है कि विमेन के लिए जो आरक्षित चीज़ें हैं, सीटें हैं, स्पेशली वन थर्ड सीटें हैं, वो कौन सी आई मीन बॉडी के लिए है? पंचायत म्यूनिसिपल्स में है उसका आरक्षण, या फिर लोकसभा में, या स्टेट असेंबलीज में है, या फिर none of the I mean these में है, नन ऑफ दीज में है। तो पंचायत और नगर पालिका में होगा, या लोकसभा में होगा, या राज्य विधानसभा में, या फिर इनमें से किसी में। तो याद रहे वन थर्ड सीट की बात करेंगे और विमेन के लिए रहेगा तो वो उसके लिए ऑप्शन ए यानी पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज दोनों में जाएगा, पंचायत और नगर पालिका। सो इस हिसाब से ऑप्शन ए हो जाना है। ठीक है, विमेन के लिए रिजर्व है वन थर्ड सीट्स, तो वो कौन सा होगा? पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज में।
चलिए अगला सवाल है नंबर 18 में, a person who believes in equal rights and opportunities for men and women is termed as, you know, वह व्यक्ति जो पुरुष और महिला के लिए समान अधिकारों और अवसरों में विश्वास रखता है वो क्या कहलाता है? फेमिनिस्ट कहलाता है या पेट्रियार्की कहलाता है या कास्ट हायरार्की कहलाता है, सोशल चेंज कहलाता है। याद रहे कि एक ऐसा बंदा जो मेन और विमेन दोनों के राइट और अपॉर्चुनिटी को अपॉर्चुनिटीज के इक्वल पे बिलीव करता है, समानता पे अगर विश्वास रखता है तो उसको फेमिनिस्ट कहते हैं। ऑप्शन ए होगा जो कि नारीवादी में आ जाएगा। So option A will be the right answer. Patriarchy तो बिल्कुल नहीं बोलेंगे क्योंकि पेट्रियार्की अभी हमने देखा जिस फैमिली में, जिस सिस्टम के अंदर फैमिली का जो मुखिया होगा, हेड होगा, वो अगर पिता यानी फादर होता है तो उससे हम पेट्रियार्की कहते हैं। और कास्ट हायरार्की कुछ और हो जाती है, सोशल चेंज भी इससे रिलेटेड नहीं है। So option A will be the right answer. Next question है नंबर 19 में, equal wages act signifies, you know समान वेतन अधिनियम जो है वो किस चीज़ों को दर्शाता है वो चीज़ें बताना है। चार ऑप्शन है, इनमें से कोई एक सही होना है। कह रहा है law that deals with family related matters, तो देखो भाई यहाँ पर वेज की बात करें हम, वेतन की बात करें तो वेतन से फैमिली का क्या लेना देना, तो इसलिए ऑप्शन ए तो होना ही नहीं है। आगे कह रहे हैं law provide that equal wages should be paid for the equal job for both men and women, तो ये बिल्कुल सही है क्योंकि हम यहाँ पे वेज की बात कर रहे हैं, ये भी वेज की बात कर रहे हैं, लेकिन ये वेज क्या कह रहे हैं कि इक्वल वेज प्रोवाइड किया जाना चाहिए, यानी ये लॉ हमें बताता है कि इक्वल वेज प्रोवाइड होगा किसके लिए, should be paid for equal job, जो समान काम करे both men and women, you know दोनों के लिए। अगर हम बात कर लें मेल का या फिर बोलो आप आदमी के लिए फिर औरत के लिए, दोनों के लिए इक्वल जॉब कर रहा है तो उसका पेमेंट भी इक्वल होना चाहिए, ये लॉ हमसे कहता है। तो बिल्कुल मेरे ख्याल से ऑप्शन बी यहाँ पे सही होना चाहिए, जो कि आप पहले लिख दो इधर ऑप्शन बी, बट लेकिन फिर भी हम तीसरा और चौथा ऑप्शन को देखते हैं। An act which signifies that all work inside the home is done by the women of the family, ये देखो घर के अंदर काम करने की बात करी जा रही है जो कि वेज वगैरह से रिलेटेड कोई बात ही नहीं है वेतन से, तो ये भी तो होगा ही नहीं। तीसरा चौथा कह रहे हैं a radical law against the discriminatory attitude और सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर। देखो यहाँ पर एटीट्यूड और सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर की बात करी जा रही है जिससे वेतन का कोई लेना देना ही नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन डी भी नहीं होगा। इस हिसाब से ऑप्शन बी ही आपका सही आंसर होगा, जो कह रहा है कानून में प्रावधान है कि पुरुषों और महिलाओं दोनों को समान नौकरी के लिए समान वेतन का दिया जाना चाहिए। ये बात कौन कहता है, इक्वल वेजेस एक्ट कहता है, जिसको पास किया गया था 1976 में। किसमें, 1976 में। सो प्लीज याद रखेंगे। अगला सवाल है जो कि इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है नंबर 20, number 20, which of the following country does not, you know doesn't has an official state language. तो देखो अभी हमने कुछ देर पहले इसको डील करा, फिर दोबारा से इसी सवाल को पूछ दिया थोड़ा अलग ढंग से। क्या पूछ रहे हैं कि इनमें से बताना है कि कौन सा देश है जो कोई आधिकारिक राज्य भाषा नहीं है, जो कि आधिकारिक राज्य भाषा इनके अंदर नहीं है, तो वो बताना है। यहाँ पर आधिकारिक राज्य भाषा की बात करें, पहले हमने धर्म की बात करा तो बट सिमिलरली थोड़ा सा, क्या वो इंडिया है या इंग्लैंड है या आपका श्रीलंका है या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो याद रहे यहाँ पे आधिकारिक भाषा ऑफिशियल स्टेट लैंग्वेज नहीं है, वो नहीं है तो इंडिया के पास नहीं है।
ठीक है, ये बात आपने याद रखनी है। ऑप्शन ए हो जाएगा इंडिया। अब वहीं पे अगर हम इंग्लैंड की बात करेंगे तो इंग्लैंड भाई साहब ने इंग्लिश को अडॉप्ट करके रखा है, इंग्लिश इज इंपॉर्टेंट, इंग्लिश चाहिए भाई। श्रीलंका ने भी, क्योंकि श्रीलंका ने तो लड़ाई भी छेड़ दी थी, सिन्हला वो लंबा चला भी उसका, तो सिन्हला लैंग्वेज को भी वहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज डाल के रखा है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन ए यानी कि भारत हो जाना है, जो कि इस सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन था। So thank you, thank you so much for watching the entire video. Hope कि आपको सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगे होंगे एंड बेस्ट ऑफ लक कि आप प्रिपरेशन करो, आपका Pre Board भी नज़दीक है एंड देन Board भी होने वाला है बहुत जल्द। होप कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। एंड लास्ट में अगर चैनल पे नए हो तो please do subscribe and press the bell icon, like करें, कमेंट करके बताएं कैसा चल रहा है। And that is all, thank you, thank you so much.